दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना channel IND Hindi tech में। दोस्तों, पेटीएम की तरफ से merchant अकाउंट पर paytm merchant first point को लॉन्च किया गया है। इस video में आप इसके बारे में जानेंगे कि यह पॉइंट आपको कैसे हासिल होगा, एक पॉइंट बराबर कितना पैसा कितना रुपया होता है और उसके बाद इस पॉइंट को आप कहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका क्या वैलिडिटी रहेगा और कैसे कैसे आप ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट अर्न कर सकते हैं। यहाँ पर आप लिखा हुआ देख सकते हैं introducing Paytm merchant first point. तो चलिए इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि पेटीएम की तरफ से merchant क्यूआर कोड पर अगर आप जो है paytm wallet से एक्सेप्ट करते हैं पेमेंट तो आपसे एक प्रतिशत की चार्ज पेटीएम के द्वारा लिया जाएगा। यहीं पर आप जो है अब देख सकते हैं यहाँ पर पेटीएम की तरफ से यहाँ पर reward point को लॉन्च किया गया है। अगर आप जो है paytm wallet से एक्सेप्ट करते हैं पेमेंट अपने merchant क्यूआर कोड पर तो सौ रुपया अगर आप एक्सेप्ट करेंगे छः reward point आपको जो है हासिल होगा, यानी कि प्रत्येक सौ रुपया पर आपको छः reward point हासिल होंगे। अगर यहाँ पर यूपीआई से अगर पेमेंट एक्सेप्ट करते हैं तो प्रति सौ रुपया पर आपको एक reward point मिलते हैं। reward point कहाँ रिडीम कर सकते हैं यहाँ पर पूरा विस्तारित रूप से बताया गया है। इससे आप रिचार्ज कर सकते हैं, यूटिलिटी बिल पेमेंट कर सकते हैं और भी बहुत जगह आप इस पॉइंट को स्पेंड कर सकते हैं। अभी हम आपको इस video में भी बताएंगे कि आप इस पॉइंट को कैसे अर्न कर सकेंगे। सबसे पहले इसके टर्म एंड कंडीशन के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, इसका टर्म एंड कंडीशन क्या है कि मिनिमम पंद्रह रुपया आपको एक्सेप्ट करना है, तब जाके आपको जो है पॉइंट मिलना स्टार्ट होगा। यहाँ पर पंद्रह रुपया से जो भी अमाउंट कम एक्सेप्ट करोगे उस पर किसी भी प्रकार का पॉइंट नहीं मिलेगा। उसके बाद यह भी लिखा गया है कि एक पॉइंट के बराबर मात्र दस पैसे होते हैं, जो एक पॉइंट का वैल्यू है वो दस पैसा के वैल्यू के बराबर है। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी लिखा गया है कि आपका जो पॉइंट है वो मात्र एक ईयर के लिए यानी एक साल के लिए वैलिड रहेगा। एक साल के अंदर अंदर आप उसे यूज कर जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। एक साल के अंदर अंदर अगर आप यूज नहीं करते हैं और एक साल से ज़्यादा हो जाता है तो वह पॉइंट जो है एक्सपायर हो जाते हैं। और भी ज़्यादा डिटेल के लिए आप यहाँ पर एफ ए क्यू एस रीड कर सकते हैं। जो भी इंपॉर्टेंट जानकारी था इसके बारे में अब तक हमने आपको दे दिया है। अब चलिए बात कर लेते हैं कि आप जो है कैसे यहाँ पर reward point हासिल कर सकते हैं। स्टार्ट अर्निंग वाला ऑप्शन आ रहा है, चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये दो जो है ऑप्शंस नजर आएंगे। हालांकि सभी merchant अकाउंट पर आपको कैशबैक वाले ऑफर में यहाँ पर इस प्रकार के ऑप्शंस नजर आएंगे, जो कि सबसे पहला है paytm wallet से पेमेंट एक्सेप्ट करने पर और दूसरा है यहाँ पर यूपीआई से पेमेंट एक्सेप्ट करने पर। सिंपल से आपको करना क्या होगा, एक्टिवेट ऑफर पर क्लिक कर लेना है। आपका ऑफर यह एक्टिवेट हो जाएगा और इस प्रकार के आपके सामने इंटरफेस नजर आएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑफर जो है एक्टिवेट हो चुका है और यहाँ पर लिखा गया है कि तेईस दिनों में ये ऑफर जो है एक्सपायर हो जाएगा और टोटल बीस पेमेंट हमें एक्सेप्ट करना है और बीसों पेमेंट पर हमें जो है paytm first point receive होगा। हालांकि पेटीएम की तरफ से यह न्यूली लॉन्च किया गया है तो इसमें कुछ अच्छा खासा ऑफर आपको देखने को जरूर मिल रहा है। जैसे अगर आप फर्स्ट पेमेंट एक्सेप्ट करोगे तो अप टू एक हज़ार पॉइंट जो है आपको मिल सकता है। पेटीएम का merchant first point up to एक हज़ार पॉइंट तक मिल सकता है, चाहे वो एक हो या फिर सौ हो या फिर दो सौ हो, ऐसे करके अप टू एक हज़ार तक मिल सकता है। ऐसे ऐसे टोटल बीस पेमेंट तक अप टू एक हज़ार पॉइंट का यहाँ पर बातें लिखा गया है और ऑफर रखा गया है। यहाँ पर मिनिमम ट्रांजेक्शन आप देख सकते हैं, मिनिमम ट्रांजेक्शन पंद्रह रुपया का करना है और यहाँ पर आप जो है इस ऑफर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। और यदि आप जो है सौ रुपया एक्सेप्ट करते हैं paytm wallet से तो छः पॉइंट जो है आपको डेफिनेटली रिसीव होता ही होता है। और यहाँ पर पूरा डिटेल में भी बताया गया है कि एक पॉइंट बराबर दस पैसे होते हैं, ये पूरा डिटेल में बताया गया है। अब बात कर लेते हैं यूपीआई वाले ऑफर के बारे में। तो यहाँ पर यूपीआई से पेमेंट एक्सेप्ट करने पर भी एक ऑफर पेटीएम की तरफ से दिया गया है, जिसे आप लोग एक्टिवेट कीजिएगा तो आपके सामने इस प्रकार के इंटरफेस नजर आएंगे। यह भी ऑफर जो है तेईस दिनों के लिए वैलिड है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर तेईस डेज लेफ्ट टू एक्सपायर लिखा गया है। इस ऑफर में भी आपको बीस पेमेंट एक्सेप्ट करना है, यानी कि जैसे ही एक दो तीन चार ऐसे करके आप पेमेंट एक्सेप्ट करते जाओगे अप टू एक हज़ार merchant point आप यहाँ पर हासिल कर सकते हो। तो ये जो दो ऑफर है वो यहाँ पर आपको हर अकाउंट पर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि पेटीएम की तरफ से रिसेंटली यह जो ऑफर है वो लॉन्च किया गया है और यह जो पॉइंट वाला सर्विस है, यह जो पॉइंट वाला सिस्टम है वो लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि क्या यह जो पॉइंट अर्न करना है वो आप अनलिमिटेड अर्न कर सकते हैं या फिर इसका कोई लिमिट है। तो देखिए पेटीएम ने क्लियर किया है कि इसका कोई भी लिमिट नहीं है, आप इसे अनलिमिटेड अर्न कर सकते हैं। जितना ज़्यादा आपको अर्निंग होता है पॉइंट, उतना ज़्यादा आपको बेटर यहाँ पर फ़ायदा होने वाला है। इसमें कोई भी लिमिट बांधा नहीं गया है कि एक दिन में आपको इतना अर्निंग करना है या फिर एक महीने में आपको इतना अर्निंग करना है या फिर मैक्सिमम इतना ही आप अर्निंग कर सकते हैं। इसमें किसी भी प्रकार का लिमिट नहीं है। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि आखिर यह रिडीम आप कैसे कर सकते हैं। तो पेटीएम ने यहाँ पर स्पष्ट किया है कि a merchant will be able to redeem points on the redemption sections on the Paytm for business app. दोस्तों पेटीएम की तरफ से ये बोला गया है कि पेटीएम के मर्चेंट अकाउंट पर बहुत जल्द जो है रिडीम करने वाला सेक्शन लॉन्च किया जाएगा, जो कि नीचे में आप लिखा हुआ देख सकते हैं। यहाँ पर आप जो है रिडीम वाले सेक्शन में जाकर काफ़ी आसानी से रिडीम कर सकेंगे, जिसमें आप जो है रिचार्ज कर सकते हैं, यूटिलिटी बिल वाउचर परचेज कर सकते हैं। ये सारा जो है आप लोग बहुत ही आसानी से ये जो पेटीएम का फर्स्ट पॉइंट है इससे आप लोग परचेज कर पाएंगे या फिर स्पेंड कर पाएंगे। फिलहाल जो है पेटीएम फॉर बिजनेस एप्लीकेशन पर वह सेक्शन नहीं लॉन्च किया गया है रिडीम वाला, तो बहुत जल्द जो है यहाँ पर अवेलेबल कराया जाएगा। लेकिन फिलहाल आप लोग अर्निंग कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हर बिजनेस अकाउंट पर आपको यह ऑप्शंस देखने को मिलेगा, जहां पर आप लोग अर्निंग कर सकते हैं। और सभी बिजनेस अकाउंट पर इस प्रकार के ऑफर दिए गए हैं। अगर ऑफर नहीं भी रहता है और अगर आप लोग जो है paytm wallet से पेमेंट एक्सेप्ट करते हैं या यूपीआई से पेमेंट एक्सेप्ट करते हैं तो आप काफ़ी आसानी से जो है यहाँ पर पॉइंट को हासिल कर सकेंगे। तो अब बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर पेटीएम की तरफ से भी यहाँ पर लॉन्च किया गया है, paytm wallet एप्लीकेशन पर भी ये लॉन्च किया गया है। तो चलिए वो बात कर लेते हैं कि आखिर paytm wallet एप्लीकेशन पर जो लॉन्च किया गया है उसमें आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं reward point और कैसे रिडीम कर सकते हैं, सारा कुछ is video में विस्तारित रूप से हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों हम आ चुके हैं paytm wallet एप्लीकेशन पर। paytm wallet एप्लीकेशन पर आने के बाद यहाँ पर कैशबैक एंड ऑफर वाले ऑप्शंस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जब क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर एक paytm first point वाला ऑप्शंस देखने को मिलेगा। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अभी आप देख सकते हो जीरो पॉइंट अवेलेबल है, यानी कि कोई भी पॉइंट यहाँ पर नहीं है, हमने कोई भी पॉइंट जो है नहीं जीता है। तो view point balance and redeem पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर बताया गया है कि आप जो है ऐड मनी करोगे फिर आप पॉइंट यहाँ पर अर्न कर पाओगे, मनी ट्रांसफ़र करोगे उस पर अर्न कर पाओगे, मोबाइल रिचार्ज करोगे, बिल पेमेंट करोगे, या फिर आप जो है कहीं merchant पर भी पेमेंट करते हो या फिर स्टोर पर भी पेमेंट करते हो तो आप यहाँ पर जो है पॉइंट अर्न कर सकते हो। तो यहाँ पर अभी जीरो जीरो पॉइंट है, आप देख सकते हैं। रिडीम पॉइंट वाले ऑप्शंस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर लिखा जाता है कि कम से कम एक हज़ार पॉइंट होना चाहिए तभी आप इसका जो है रिडीम लगा सकते हो। और उसके बगल में लिखा गया है कि आप जो है कोई भी स्टोर पर पेमेंट कर सकते हो, सेंड मनी अपने फ्रेंड के पास कर सकते हो, ऐड मनी वॉलेट कर सकते हो, या फिर मनी ट्रांसफ़र करते हो, रिचार्ज करते हो, इन सभी से आप जो है यहाँ पर पॉइंट अर्न कर पाओगे। तो दोस्तों पेटीएम की तरफ से एक बहुत बड़ा ये पॉइंट वाला फैसिलिटी लॉन्च किया गया है, जहां पर आपको जो है हर ट्रांजेक्शन पर आपको यहाँ पर पॉइंट रिसीव होगा और जिससे आप लोग मोबाइल रिचार्ज वगैरह सारा कुछ कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर एक बात तो क्लियर होता है कि अगर आप पेटीएम से कहीं ट्रांजेक्शन करेंगे या मोबाइल रिचार्ज करेंगे या बिल पेमेंट करेंगे तो आपको कैशबैक मिले ना मिले पॉइंट जो है जरूर मिलेगा, क्योंकि हर ट्रांजेक्शन पर पॉइंट पेटीएम की तरफ से रखा गया है, जिसमें कम से कम पंद्रह रुपया का ट्रांजेक्शन होना चाहिए। वही बात पेटीएम फॉर बिजनेस अकाउंट पर भी आपको देखने को मिलेगा, जहां पर अगर आप पेमेंट एक्सेप्ट करेंगे, चाहे यूपीआई से कीजिए या रुपे कार्ड से कीजिए या फिर आप जो है paytm wallet से एक्सेप्ट कीजिए, तो वहां पर आपको कुछ कैशबैक मिले ना मिले, कैशबैक वाला ऑफर मिले ना मिले, ये पॉइंट आपको जरूर मिलेगा, जिसे आप रिडीम लगा सकते हैं। और रिडीम लगाने के बाद यहाँ पर यूटिलिटी बिल पेमेंट करने के लिए वाउचर ले सकते हैं, मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, ये सारा कुछ आप कर सकते हैं। दोस्तों हमें तो ये लगता है कि पेटीएम की तरफ से ये जो फर्स्ट पॉइंट वाला ऑप्शंस लॉन्च किया गया है, ये जो है कैशबैक को हटाने के लिए लॉन्च किया गया है। हमें ये लगता है कि धीरे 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 जो है ये पॉइंट वाला फीचर्स को ही हावी कर दिया जाएगा और धीरे धीरे पेटीएम पर से जो है बहुत सारे कैशबैक को हटा दिया जाएगा। यहाँ पर अगर देख सकते हैं अभी जो ऑफर आ रहे हैं पेटीएम फॉर बिजनेस एप्लीकेशन पर भी जो ऑफर आ रहे हैं वो यहाँ पर पॉइंट से रिलेटेड ही ऑफर आ रहे हैं। पहले आप लोगों को पता होगा कि कैशबैक से रिलेटेड ऑफर आ रहे थे, जहां पर आप लोग कैशबैक प्राप्त करते थे तो डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में वह कैशबैक को क्रेडिट कर दिया जाता था।
लेकिन अब जो है पॉइंट के ऊपर ये ऑफर आ रहा है, जहां पर आप लोगों को पॉइंट अर्न करना है और जितने सारे पॉइंट आप अर्न करोगे उतना ज़्यादा आप यहां पर बेनिफिट प्राप्त कर सकोगे। तो स्पष्ट रूप से हम आपको बता दें कि पेटीएम की तरफ से paytm wallet यूजर के लिए भी यह पॉइंट यहां पर निकाला गया है, लॉन्च किया गया है और Paytm for business application user के लिए भी ये लॉन्च किया गया है। तो आगे देखना शेष रहेगा कि इस पर क्या चीज़ का ऑफर किस तरह से निकाले जाते हैं। फिलहाल paytm wallet में आप जो कमाए रहेंगे पॉइंट
उसे कैसे रिडीम करना है इस पर हमने आपको बता दिया। सिंपल से रिडीम वाला जो प्रोसेस है बहुत ही सिंपल है और पेटीएम फॉर बिजनेस एप्लीकेशन पर जब रिडीम वाला सेक्शन आ जाएगा, वहां पर ऑप्शंस आ जाएगा, तो वहां पर भी आप लोग काफ़ी आसानी से रिडीम कर सकोगे। तो फिलहाल is video में अच्छा खासा हमने आपको बता दिया है, समझा दिया है और जानकारी भी पूरा दे दिया है। तो उम्मीद करेंगे कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और इसी तरह के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। इस वीडियो से जुड़ी कोई भी सवाल हो तो वीडियो के नीचे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।